सो नाउ स्टूडेंट्स, अब हम एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करते हैं जिसका नाम है Agile Methodology। आसान लफ्ज़ों में इसका मतलब ये है कि एक प्रोडक्ट है या एक आइडिया है, उस आइडिया को एग्जीक्यूट करके अपने कस्टमर तक प्रोडक्ट को पहुंचाना है। ये पूरा काम करने का एक नया तरीका है, नया नहीं डिफरेंट तरीका कहने हैं। आप लोगों ने पहले सॉफ्टवेयर बनाने के डिफरेंट तरीके डिस्कस किए होंगे या पढ़े होंगे, जिसमें एक बड़ी मशहूर तरीका है जिसको हम लोग बोलते हैं वाटरफॉल मॉडल। वाटरफॉल ये होता है कि कस्टमर आपको रिक्वायरमेंट देता है, फिर आप उसको डिज़ाइन करते हैं, फिर इम्प्लीमेंट करते हैं और फिर एंड में आप कस्टमर को जो सॉफ्टवेयर बन गया होता है वो आप उसको प्रेजेंट करते हैं या उसको दिखाते हैं। एजाइल ये कहता है कि जो, जो सॉफ्टवेयर है उसको आप क्लाइंट को एंड में ना दिखाएं, ये मैं आपको क्रक्स बता रहा हूं, एंड में ना दिखाएं, कस्टमर का जो फीडबैक है वो साथ-साथ लेते रहें। यानी आप यूं समझें कि बजाय आप कस्टमर को छः महीने के बाद एक रनिंग सॉफ्टवेयर दिखाएं, आप ऐसा करें कि आप हर महीने या हर दो या तीन हफ्ते के बाद कस्टमर को छोटे-छोटे चंक्स में सॉफ्टवेयर दिखाएं और जो कस्टमर का फीडबैक आता जा रहा है वो आने वाले महीनों में इनकॉर्पोरेट करते जाएं। इसको हम लोग बोलते हैं कंटिन्यूस शिपेबल प्रोडक्ट। मतलब बजाय इसके कि हम छह महीने का काम एक साथ करें, हम छह महीने का काम छह हिस्सों में उसको ब्रेक कर देते हैं और हर हिस्से पे, इंपॉर्टेंट बात, हर हिस्से का डेमो या हर हिस्से यानी जो महीने में काम कर दिया है वो कस्टमर से फीडबैक ले लें और फिर जो कस्टमर का फीडबैक आए उसको अगले महीने में जो काम होना है उसमें इनकॉर्पोरेट करें। Now this look very very easy कि यार इसमें मसला क्या है, what's, what's a big deal, इसमें क्या मसला है, ये तो बड़ा आसान सा काम है। आसान काम नहीं है। साइकोलॉजी ऑफ सॉफ्टवेयर समझें ज़रा। जो सॉफ्टवेयर है वो कोई टेंजिबल चीज़ नहीं है। यानी फॉर एग्जांपल अगर, अगर घर बन रहा है तो, तो क्लाइंट को नज़र आ रहा है कि घर की बुनियाद पहले बन रही है, फिर उसका फ्लोर बन रहा है, फिर उसकी छत बन रही है एंड सो ऑन। यानी उसको प्रोग्रेस होती हुई नज़र आ रही है, फिजिकली नज़र आ रही है। सॉफ्टवेयर के साथ इशू ये है कि सॉफ्टवेयर को जो क्लाइंट है वो बनते हुए नहीं देख रहा, उसको बस ये पता है कि कुछ बन रहा है। ऑल ऑफ अ सडन छः महीने बाद जब आप उसको छः महीने का काम दिखाएंगे तो उसका जो फीडबैक है वो बहुत ज़्यादा होगा।
यानी फीडबैक से मुराद ये कि हो सकता है कि जो कस्टमर है जो उसके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं उसको वो चीज़ चाहिए ही ना हो, यानी डिफरेंट चाहिए हो। इसको हम लोग बोलते हैं रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग। तो इसका हल ये होता है कि बजाय एजाइल में इसका हल ये है कि बजाय कस्टमर के पास आप छः महीने बाद या तीन महीने बाद जाएं, आप अर्ली फीडबैक लें। जितनी दफ़ा आप क्लाइंट से फीडबैक लेंगे उतना ही बेहतर होगा क्लाइंट के फीडबैक को इनकॉर्पोरेट करना। ये तो हो गई क्लाइंट साइड। दूसरी साइड इसकी ये है कि छः महीने में फॉर एग्जांपल अगर आपने दो लाख लाइन ऑफ कोड लिखा है और उसमें कोई क्लाइंट फीडबैक दे देता है, वर्सेस अगर आपने एक महीने में बीस या तीस हज़ार लाइन ऑफ कोड लिख ली है, उसमें चेंज करना रादर इजी है वर्सेस दो लाख लाइन ऑफ कोड में। तो साइकोलॉजिकली भी जैसे ही कोड बेस ज़्यादा होगा उसको हैंडल करना और उसमें चेंज इनकॉर्पोरेट करना बहुत मुश्किल है वर्सेस जब आपका कोड बेस कम होता है। मतलब कम अरसे का काम होगा तो कोड बेस भी कम होगा, अगर ज़्यादा अरसे का काम होगा तो कोड बेस भी ज़्यादा होगा। तो दो ऑब्जेक्टिव हैं एजाइल के बड़े आसान लफ्ज़ों में कि एक तो जो जो कस्टमर है, जो क्लाइंट है, जो पैसे एक्चुअली आपको दे रहा है या जो बनवा रहा है आपसे प्रोडक्ट, उसको साथ साथ इंगेज रखें। जो शिपेबल सॉफ्टवेयर होता है उससे मुरादी होती है कि चलता हुआ सॉफ्टवेयर, यानी आपने आपकी टीम ने महीना काम किया, महीने में जितना काम करना था वो आपने कहीं क्लाइंट को डिप्लॉय कर दिया है, लाइव है, यानी कस्टमर देख सकता है, यानी इसको छः महीने वेट नहीं करना, दो हफ्ते बाद, महीने बाद आप उसको काम दिखा दें और उसमें फीडबैक ले लें एंड यू मूव फॉरवर्ड। एक ये तो इसकी क्लाइंट मैनेजमेंट साइड थी। दूसरा इसका इशू ये है कि जो बिजनेस है उसमें जितनी जल्दी आपका प्रोडक्ट लॉन्च होगा उतना ही चांस है कि आपको आ, आपका जो बिजनेस है वो ग्रो करेगा। मतलब टाइम टू मार्केट, यानी वो टाइम जो आपका फॉर एग्जांपल कोई सॉफ्टवेयर के अंदर नया फीचर आना है, उसने अगर मार्केट में लॉन्च होना है तो वो टाइम कम से कम होना चाहिए, क्लाइंट की ख्वाहिश है। या आजकल तो आ, इतना कंपटीशन है कि जो टाइम टू मार्केट है वो बहुत मिनिमम होना चाहिए। तो मिनिमम वाटरफॉल मॉडल से नहीं हो सकता, मिनिमम हमेशा एजाइल मेथडोलॉजी से ही होता है। अब Pakistan में या और कम और और कंट्रीज में भी देयर इज मिक्स, यानी अगर आप मुझसे ये पूछे ना कोई हार्ड लाइन बता दें कि वाटरफॉल कहाँ ख़त्म होगा और कहाँ एजाइल शुरू होगा, ऐसी कोई हार्ड लाइन नहीं है। इसको हम लोग बोलते हैं हाइब्रिड, हाइब्रिड मॉडल, कि आधा काम एजाइल का हो रहा है, आधा काम वाटरफॉल वाला हो रहा है, यानी मिक्स एंड मैच है। यानी कुछ अच्छी चीज़ें एजाइल की उठा लेते हैं, कुछ अच्छी चीज़ें हम वाटरफॉल की उठा लेते हैं, एंड वी रन बोथ। यानी कोई स्ट्रिक्टली स्पीकिंग प्योरली एजाइल बहुत कम कंपनीज हैं जो फॉलो कर रही हैं, और प्योरली वाटरफॉल ये भी बहुत कम कंपनीज हैं जो फॉलो कर रही हैं। तो it's a mix of hybrid situation in local market.